अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to GS Academy. आज आपके पास मैट्रिक का यूनिट 18 ATOMIC AND NUCLEAR PHYSICS से रिलेटेड एक नया टॉपिक डिस्कस करने आ, करेंगे आज, जो कि आपके पास IONIZATION EFFECT of the radiation से रिलेटेड होगा। प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हम ये देख चुके हैं कि आपके पास जो आ, आपके पास जो रेडियो एक्टिव रेडिएशंस हैं, जो रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स हैं, उनमें से निकलने वाली जो आपके पास रेडिएशंस हैं उनके ऊपर कौन कौन से आपके पास प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो हमने देखी हैं, किन किन प्रॉपर्टीज़ की बेस पर आपके पास जो है वो पार्टिकल्स को हम जज भी कर सकते हैं, और किस तरह से हमने ये भी देखा कि आपके पास जो डिफरेंट उसमें से निकलने वाले पार्टिकल जो कि अल्फ़ा, बीटा और गैमा थे, वो आपके पास एक्चुअली में किस तरह से उन प्रॉपर्टीज़ में आपके पास बिहेव कर रहे थे। इसी तरह से आपके पास जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में देखा कि आपके पास वो you can say के different type of penetration powers उनके पर उनके पास थी, जबकि अब आयोनाइजेशन की अगर बात की जाए तो आयोनाइजेशन पावर भी आपके पास कुछ इस तरह की एबिलिटी है किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट की जो कि आपके पास गैस में मौजूद पार्टिकल्स को आयोनाइज कर देगी। आसान अल्फाज में अगर आपको बताता चलूँ तो आयोनाइज का मतलब ये है कि आपके पास किस तरह से पार्टिकल्स के ऊपर चार्ज आएगा, you can say a positive charge और अ नेगेटिव चार्ज। क्योंकि आपने आइंस के बारे में पढ़ा होगा, there are two type of ions that are anions and cations, जिसके ऊपर आपके पास चार्जेस आ जाते हैं, you can say कि पॉजिटिव चार्ज और negative charge on any type of particle, so that type of particle is known as ion. तो इसी तरह से आपके पास कुछ ये रेडियो एक्टिव गैसेस भी हैं जो कि अगर स्पेशल टाइप ऑफ गैसेस में से पास की जाएँ तो एक्चुअली वो उन गैसेस में मौजूद पार्टिकल्स को आयोनाइज कर देती हैं अपनी कैपेसिटी की की बेस पर। कि कुछ आपके पास जैसे कि अल्फा रेज आपके पास जो है उनका जो पार्टिकल्स का साइज़ है वो आपके पास काफ़ी ज़्यादा होता है। You can say कि हीलियम जो आपके पास एटम है उसके साइज़ का आपके पास जो है वो पार्टिकल्स होते हैं, अल्फा पार्टिकल्स। जबकि अगर बीटा रेज की बात की जाए, बीटा रेज के अंदर आपके पास जो है वो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और आपको बता चुका हूँ कि इलेक्ट्रॉन आपके पास एक काफ़ी स्मॉल एंटिटी है जो कि as compare to alpha particle की काफ़ी स्मॉल है। और लास्ट में आपके पास गैमा रेज की बात आई तो गैमा रेज आपके पास you can say a very small particles, you can say a more smaller than the beta particles that can not ionize any type of gas because of their sizes और because of their neutral characteristic और प्रॉपर्टी। Uh, यही वजह है कि इस तरह से आपके पास आयोनाइजेशन के अंदर भी आपके पास ये अल्फा, बीटा और गैमा आपके पास रेज जो हैं वो डिफरेंट टाइप से आपके पास बिहेव करती हैं। तो आपके पास सबसे पहले स्टार्ट में लिखा हुआ है कि what is IONIZATION EFFECT. तो मैं कह सकता हूँ कि radiation split into two particles, कि ऐसी रेडिएशन जो कि आपके पास किसी भी एक एटम को या किसी भी एक पार्टिकल को दो डिफरेंट पार्टिकल्स में आपके पास डिवाइड कर दे, you can say a positive ion और अ नेगेटिव आयन। तो क्योंकि अगर आपके पास कोई एक ऑब्जेक्ट अगर पॉजिटिव के तौर पे बिहेव करेगा तो it means कि कोई ना कोई वहाँ पर एक ऐसा पार्टिकल भी होगा जिसने वही उसका लूज किया हुआ इलेक्ट्रॉन गेन किया इलेक्ट्रॉन उसने आप दूसरे पार्टिकल ने एमिट किया होगा। कुछ इस तरह के आपके पास जो सिनेरियो you can say कि law of conservation of energy आपके पास जो है वहाँ पे ओबे होगी, क्योंकि अगर एक पार्टिकल इलेक्ट्रॉन एमिट करेगा तो दूसरा आपके पास जाहिर सी बात है उसे एब्जॉर्ब करेगा ही करेगा, अदरवाइज आपके पास जो है वो आयोनाइजेशन का प्रोसेस जो वो कंप्लीट नहीं होता। सेकेंडली कहता है कि जो आपके पास पार्टिकल्स टू जो बनेंगे एक्चुअली वो पॉजिटिव आयंस और नेगेटिव आयंस ही हैं, यानी कि आपके पास अल्फा पार्टिकल्स, गैमा या बीटा आपके पास पार्टिकल अगर किसी भी गैस में से पास करें तो एक्चुअली उनकी वजह से उन गैसेस में मौजूद पार्टिकल्स जो हैं वो दो तरह के पार्टिकल्स में डिवाइड होंगे। First one is you can say a positive ion और second one is a negative ion. Thirdly वो आपके पास कह रहा है about all rays can ionize. हर तरह की आपके पास जो रेडिएशंस हैं, different type of radiation, alpha beta और गैमा आपके पास जो रेडिएशन, इनके अंदर भी फर्दर आपके पास जो जो रेडिएशन पार्टिकल्स आपके पास अगर आएंगे तो वो तकरीबन सारे के सारे आपके पास जो है वो आयोनाइजेशन प्रॉपर्टी रखते हैं, बट डिफरेंट सिनेरियोज में। कुछ पार्टिकल्स आपके पास डिफरेंट टेम्परेचर और डिफरेंट आपके पास सिचुएशंस के अंदर आयोनाइज कर सकते हैं, जबकि अगर उनको डिफरेंट किस्म का एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाएगा तो वहाँ पर वो आयोनाइजेशन की प्रॉपर्टी आपके पास जो है वो शो नहीं करेंगे। और इससे नीचे मैंने आपके सामने एक डिफरेंस रखा है जो कि आपके पास अल्फा, बीटा और गैमा रेडिएशंस की आयोनाइजेशन की पावर के बारे में डिटेल आपके आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि अल्फा रेज जो हैं उन उनके अंदर बात की जा रही है, चूँकि अल्फा पार्टिकल्स के जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा होता है according to the beta and gamma rays, क्योंकि ये हीलियम पार्टिकल से मिलकर बनता है और इसी वजह से एटम बड़ा होने की वजह से जब ये रेज आपके पास किसी भी दूसरी गैसेज में से पास आउट होती हैं, गुजरती हैं, तो अपने साइज़ बड़े होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा पार्टिकल से जो है वो कोलाइड करती हैं और कोलिजन के दौरान ही एक्चुअली में आपके पास फिर जो है वो एक आयोनाइजेशन का प्रोसेस कंप्लीट होगा। एज ए रिजल्ट आपके पास वहाँ पर आयोनाइज हो जाएंगे पार्टिकल्स। तो वो कहता है having large ionization power due to large positive charge, क्योंकि आपके पास पॉजिटिव चार्ज बड़ा है because आपके पास अल्फा पार्टिकल भी एज अ हीलियम पार्टिकल है जिसके अंदर आपके पास जो है ATOMIC मास उसका फोर, जबकि ATOMIC नंबर आपके पास जो है वो टू है। You can see the second largest particle in the truth table, यानी कि फर्स्ट आपके पास हाइड्रोजन है, फिर सेकंड आपके पास जो है हीलियम है और फिर इस तरह से फर्दर आपके पास जो सेकंडली आपके पास पार्टिकल है, लार्जेस्ट बोल दिया, एक्चुअली लार्जेस्ट नहीं है, एक्चुअली आपके पास जो सेकंड नंबर पे आने वाला जो पार्टिकल है वो हीलियम जो है एक्चुअली वो साइज में बड़ा होगा और सो that's why किसी भी गैस में से पास करने की वजह से वो रेजिस्टेंस ऑफर करेगा और रेजिस्टेंस ऑफर करने के नतीजे में वो काफ़ी ज़्यादा पार्टिकल से कोलाइड करने के रिजल्ट में आपको डिफरेंट पार्टिकल्स आयोनाइज करके देगा। जबकि बीटा रेज की अगर बात की जाए तो बीटा रेज हमने इस बारे में डिस्कस किया था कि आपके पास बीटा रेज जो हैं एक्चुअली वो आपके पास जो हैं वो इलेक्ट्रॉन्स से मिलकर बनते हैं। अगर आपके पास यानी कि सिमिलर लाइक इलेक्ट्रॉन इफेक्ट इनका होता है बीटा पार्टिकल्स का, तो इनका साइज जो है वो as compare to alpha rays जो है वो काफ़ी छोटा होगा। सो that's why इनकी जो कैपेसिटी ऑफ आयोनाइजेशन है वो एज कंपेयर टू आपके पास अल्फा पार्टिकल्स के थोड़ी सी लेस होगी। क्यों? क्योंकि अल्फा पार्टिकल्स का साइज बड़ा था जबकि बीटा पार्टिकल्स का जो साइज है as compare to अल्फ़ा वो काफ़ी स्मॉल है because they are a type of electrons, और इलेक्ट्रॉन्स जो है वो काफ़ी यू कैन से कोलाइड तो करेंगे but most of them will pass without any collision. तो थर्डली आपके पास गैमा रेज आती हैं। तो गैमा रेज के अंदर आपके पास जो है, मैं आपको बता चुका हूँ गैमा रेज एक ऐसी टाइप ऑफ रेज हैं जिसके अंदर आपके पास जो है वो पार्टिकल्स कुछ काफ़ी स्मॉलर देन द अल्फा और बीटा के एग्जिस्ट करती हैं, और यही वजह है कि आपके पास जो गैमा रेज हैं उनकी आयोनाइजेशन पावर बहुत कम है। और इससे पहले हमने पेनिट्रेशन में देखा था तो आपके पास गैमा पार्टिकल्स की जो गैमा रेज थी उनकी आपके पास पेनिट्रेशन पावर इन दोनों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा थी बिकॉज इसके पार्टिकल्स काफ़ी छोटे थे। और लेकिन यहाँ पर आयोनाइजेशन उस वक्त तक नहीं होगी जब तक आपके पास कोई भी रेज के पार्टिकल किसी दूसरे पार्टिकल से इन कोलिजन नहीं आएंगे। सो एज ए रिजल्ट हमने मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास गैमा रेज के पार्टिकल्स अगर किसी भी गैस में से अगर मूव ऑन करते हैं तो उसमें से आपके पास जो है वो कोलिजन के रिजल्ट में आपके पास आयोनाइजेशन होगी। तो मैं आयोनाइजेशन को आसान अल्फाज में कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ कि अल्फा पार्टिकल्स की जो आपके पास आयोनाइजेशन है is less you can say is greater than beta particles, और बीटा पार्टिकल्स की इज ग्रेटर देन आपके पास जो है वो गैमा पार्टिकल्स के। सबसे ज़्यादा जो है वो आपके पास किसकी है, अल्फा रेज की आपके पास आयोनाइजेशन पावर होगी, जिसके बाद आपके पास बीटा पार्टिकल्स की बात की जाती है, और एज और लास्ट में आपके पास बात की जाती है गैमा रेज की। तो ये एक्चुअली आपके पास IONIZATION EFFECT था आ, किसी भी टाइप ऑफ ऐसे पार्टिकल जो कि आपके पास किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट में से एमिट हो सकती हैं। सेकेंडली हम इसको देखते हैं कि आपके पास जो स्टेबल और अनस्टेबल uh, जो न्यूक्लियाई हैं एक्चुअली वो क्या हैं। तो please stick to the video. Okay okay, अब बात करते हैं कि आपके पास स्टेबल न्यूक्लियाई और अनस्टेबल न्यूक्लियाई एक्चुअली में क्या होते हैं। आ, पहले इससे कि मैं आपको ये कॉन्सेप्ट कंप्लीटली डिलीवर करूं, आपको बताता चलता हूं कि पहले हम ऑलरेडी ये बात डिस्कस कर चुके हैं कि आपके पास कुछ ऐसे पार्टिकल्स मौजूद होते हैं जो कि आपके पास नेचुरली रेडिएशंस एमिट कर रहे होते हैं, जबकि कुछ ऐसे होते हैं जिनको आपके पास आपको स्पेसिफिक इन्वायरमेंट दिया जाता है और उस इन्वायरमेंट के बाद आपके पास जो है वो पार्टिकल्स जो हैं वो रेडिएशंस को एमिट करते हैं। तो यही एक्चुअली में डिफरेंस है स्टेबल और अनस्टेबल न्यूक्लियाई के बीच में कि अगर कोई भी आपके पास पार्टिकल जो है वो नेचुरली अगर आपके पास रेडिएशंस एमिट कर रहा है, सो इट मीन्स कि दैट इज अनस्टेबल न्यूक्लियाई। क्यों? क्योंकि वो नेचुरली ही आपके पास ये परफॉर्मेंस कर रहा है और ये कंटिन्यूसली आपके पास जो है वो रेडिएशंस एमिट करता चला जा रहा है। जबकि अगर ऐसे पार्टिकल जिनको स्पेसिफिक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करके उनके ऊपर कुछ केमिकली रिएक्शंस और you can say some specific conditions provide करके अगर उनसे रेडिएशंस एमिट करवाई जाएं, यू कैन से कि forcefully, so that type of particles are lied in the stable nuclei that do does not emit radiations naturally. For example आपके पास सोडियम है जो कि अगर आप उसे स्पेशल रेडिएशन कंडीशंस प्रोवाइड करें फिर ही आपके पास जो है वो रेडिएशंस को एमिट करता है। और इसी तरह से आपके पास एल्यूमिनियम भी है जो कि आपके पास जो है वो इस तरह की रेडिएशंस एमिट करेगा जो कि अगर हम उसे स्पेसिफिक कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं। जबकि अगर अनस्टेबल न्यूक्लियर की बात की जाए, और ये हम इस चैप्टर के शुरू से डिस्कस करते आ रहे हैं कि आपके पास जो यूरेनियम जो है, यूरेनियम जो है वो आपके पास नेचुरली एक पार्टिकल है जो कि आपके पास कंटिन्यूसली रेडिएशंस को एमिट करता रहता है। तो ये आज का लेक्चर था जो कि हमारे पास आयोनाइजेशन पावर और स्टेबल और अनस्टेबल न्यूक्लियस से रिलेटेड था। I hope so आपके कॉन्सेप्ट जो होंगे वो क्लियर हुए होंगे। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।